अमेरिकन मिनिस्टर मार्टिन लूथर किंग जुनियर अमेरिका के एक पादरी आंदोलनकारी एवं अफरीकी अमरीकी नागरिक अधिकारों के संगर्ष के परमुख नेता थे जिन्हें अमेरिका का गांधी भी कहा जाता है इस वीडियो में उन्हीं के कुछ आकर्षक कोट्स के बारे में जानेंगे आपकी सवारी तब तक कोई नहीं कर सकता जब तक आपकी कमर जुकी ना हो इसलिए अपनी कमर सीधी करो और काम में जुट जाओ हमारी बैग्यानिक सक्ति ने हमारी अध्यात्मिक सक्ति को कुछल दिया हमारे पास गाइडिड मिशाइल तो है लेकिन लोग मिसगाइडिड है हम लोगों ने मचलियों से समुद्र में तैरना सिखा, चिणियों से हवा में उड़ना सिखा, लेकिन हम पिर्थिवी पर रहकर आज तक भाई बेहनों की तरह रहना नहीं सिख सके सच्ची सिख्षा का लक्ष चरित्र के साथ बुद्धी मता का विकास करना है, पूरी एक आगरता से विकास करने की छमता देना ही सिख्षा का कार्य है यदि तुम उड़ नहीं सकते हो तो दोड़ो यदि तुम दोड़ नहीं सकते हो तो चलो यदि तुम चल नहीं सकते हो तो रेंगो लेकि तुम जैसे भी करो तुम्हें आगे बढ़ना ही होगा यदि इनसान ऐसा लक्ष ना ढून पाए जिसके लिए वह मर सकता है तो वह जिन्दा रहने के लायक नहीं है जब पती घर आये तो पत्नी को खुश होना चाहिए लेकिन यदि पत्नी घर से बाहर जाये तो पती को दुखी होना चाहिए मैंने अपने जीवन में प्यार को अपनाने का फैसला किया है क्योंकि दुस्मनी में बहुत जमिला होता है हमारे जीवन का अंत होना उस दिन प्रारंब हो जाता है जिस दिन से हम उन चीजों पर चुप रहते हैं जो चीजें हमारे जिन्दगी में मैंने रखती है आप केवल अंधेरे में ही आसमान की सितारे को देख सकते हैं मैंने प्यार के साथ जुड़ने का निर्णे लिया है क्योंकि नफरत का भार बहुत ज़्यादा होता है जिसे उठाया नहीं जा सकता सची अज्यानता और जान बुझकर दिखाए गई अज्यानता से ज़्यादा खतरनाग इस दुनिया में और कुछ भी नहीं है चांदी और सोने से ज़्यादा केमती सांती होता है जीवन की उतक्रिष्टरता महत्तपूर्ण होती है ना कि दिर्गायू होना आख के बदले आख अगर इसी राह पर चलते रहे तो एक दिन सब अंदे हो जाएंगे हमें एक दूसरे के साथ मिलकर रहना चाहिए नहीं तो हम एक दूसरे से लड़कर ऐसे ही मर जाएंगे सिक्षः का सही उद्देश चरित्त के साथ बुद्धि मता का विकास करना है बाद में दूसमन की बोली नहीं बलकि दोस्तों की चुप़ी याद राती है प्रेम में ऐसी ताकत होती है जो दूसमन को भी दोस्त बना देती है जो लोगों के विचारे को बदल कर रख देते हैं वही सच्चे लीडर होते हैं सही काम करने के लिए हर वक्त सही होता है हमें सिमित असफलताओं को सुविकार करना चाहिए पर असमित आसाओं को नहीं खोना चाहिए एक सच्चा लीडर लोगों के विचारों के पीछे नहीं चलता बलकि लोगों के विचारों को बदल देता है किसी भी जगा हो रहा अन्याय हर अस्थान पर न्याय के लिए खत्रा है प्रेम एक मात रहसी सकती है जो सत्रु को मित्र में बदल सकती है सबसे बड़ा तरास्दी बुरे बेक्तियों का अत्याचार और दमन नहीं बलकि इस पर अच्छे लोगों का मौन रहना है प्रतेक बेक्ति को या फैसला कर लेना चाहिए कि वह रचनात्मक प्रोपकारी के आलोक में चलेगा या बिनासकारी खुदगर्जी के अंधेरे में आपके उपर तब तक कोई सवार नहीं हो सकता जब तक आपकी कमर जुकी ना हो इसलिए अपनी कमर सिधी करें वो अलक्ष के लिए काम में जुट जाएं विकास का तात पर धन और बेबब नहीं अपितु चरित्र और बिवेक होता है अता अपना आत्म अबलोकन करो सत्ति से डराना अच्छी बात है सत्ति से डराना नहीं आता इसका सामना के लिए हमेशा तयार रहो नैतिकता वो अस्त्र है जो चरित्र को उज्वल बनाते हुए परतिस्था ही परदान करती है बिना चेष्टा के किसी भी कारे में शफलता पाना अत्यंद कठिन है आसा करना अच्छी बात है पर उस पर निर्वर रहना नहीं क्योंकि आसा परिष्ट्रम पर निर्वर होता है समय बहुत तेज है इसके साथ चलने वाले ही यहां सफल होते हैं और विप्रित दिसा में जाने वाले अपने बिनास को या मंत्रित करते हैं सौ सफल विचार बनाने से अच्छा एक सफल विचार को गती देना है यह सफलता का मोल मंत्र है वास्तविक नेता शर्व सम्मत्ती की तलास नहीं करता उसे निर्मित करता है कोई भी बेक्ती आपको इस पतन पर नहीं ले जा सकता कि आप उससे नफरत करो